मामा, दो पीलीजी, रख दे, रख दे नहीं, आप भूल जाएंगे, सुबह तक लास ऐसा है रख रहेगा, नहीं भूलेंगे बाबा, तु रख, और आ, मेरे पास फैर, मुझे तुझे कुछ बाते करनी है, क्या बात करनी है? तु मेरी सबसे समझदार बेटी है, सबका कितना ख्याल रखती है, बेटा, एक रिक्वेस्ट करने थी तुक से, ममा, क्या बात है? बेटा, मुझे खुशे की बहुत चिंता है, वो तेरी तरह समझदार नहीं है, भोली है, नादान है, अलड़ है, शादी क्या होती है, उसके जिम्मेदारिया क्या होती है, इसका एहसास तक नहीं है उसे, पर मैं जानती हूँ कि वो धीरे-धीरे सब समझ जाएगी, शुरू-शुरू में नए माहौल में जाकर, नए घर में बसकर, हो सकता है, उससे कुछ गल्तिया हो, यूंकि तुम दोनों एक ही घर में जा रही हो, तो मैं चाहती हूँ कि तुम हमेशा सही रास्ता चुनने में में खुशी की मदद करना, और उसे हर मुसीबत से बचाये रखना, ममा, मैंने खुशी को हमेशा अपनी बेहन के दरह माना है, बलकि खुशी मेरी बेहन है, अगर आप नहीं भी कहती, तो भी मैं हमेशा खुशी का ख्याल रखती, मैं खुशी का ख्याल रखंगी ममा, यह मे किनो है सहेली, एक दूजे बिन्ना केली, ना होंगे कभी हम जुदा। दुनिया छूटे तो छूटे, ये बंधन कभी न छूटे, यही अपना बादा रहा। जब कर दो दूटे, यहीं कर दो किनो जुदा रहा है। जबकि मुझे पता है कि आंडोनों की चोईस कमी ने मिल सकती। तुमारे साथ प्रेजन खरीदने के लिए कोई गधा ही आ सकता है। क्या का तुम्ने? मैंने तुमसे कुछ नी कहा, मैंने अपने आपको गधागा। रे, शादी का तूफा नए जोड़े के लिए एक संदेश होता है। उनकी भ्याता जिंदगी के बारे में थी। और तुम, तुम खुशी और विशाल को क्या देना चाहती थी। एक वाशिंग मशीन, एक वाशिंग मशीन डेकर तुम उन्हें क्या जताना चाहती थी। कि वह हमेशा साफ सुत्रे रहे, हर वक्त अपने कप्ड़े धोते रहे, क्यूं? अभी वह गंदे और बद्कुदार कप्ड़े पहनती। पताओ कि? Excuse me mister, तुम और दोनों के लिए क्या खरीदना चाहते थे? विस्यार तुम्हें पता है, आजकल ना कबाड़ी वाले के पाफ से वीडियो कसेस नहीं मिलती है और तुम्हारा ये गिफ उन्हें कौन सा संदेश देने वाला था? यही ना कि वो दोनों रिटार्ट बुड़्ों के तरह आप में टीवी के सामने बैठे, हाथ में कॉफी का मग ले और बाबा आदम के जमाने के पुराने पिक्चर देखे, शे! यू वाट! हूँ! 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 यह संचना कहा रह गई, कितना काम करना है, कितनी सारी बाते फाइनल करनी है शादी के लिए, हम यहाँ बेवकूफों की तरह बैठकर उसका इंतजार कर रहे हैं, कभी भी बक्त पर ना पहुंचनी कसम खा रखी है संचना ने अरे खुशी, उसको ऑफिस के बाद कभीर से मिल ले जाना था, कुछ काम था उसे क्या? तभी, तभी उसे इतनी देर होगी क्या मतलब? वो दोना कहीं बैठकर किसी बात पर जगड रहे होंगी, बिना यह सोचे कि कोई उनका इंतजार कर रहा है सच खुशी, इन दोनों के लिए यह कहावत है ना, एक्तम फिट बैटी राम बनाए जोडी, एक अंधा, एक कोडी लेकिन उन्हें जोडी मत कहना, अगर संचना ने सुन दिया, तो मालो में क्या कहेगी? मारूंगी कुबीर, प्लीज कुछ थंडा मंगाते हैं वह लाजिए, इसे अगर तुम्हें तो पर्तनर साथ में हो, जो हमेशा डिसल्करी करें अब फिर दोनों एक गिफित करें तयार होई गें और यह किसी चमतकार से कम नहीं है यह जा लिए लेकिन वाल्स इसंदिश्ट, वेटर वेटर श्यंपेइन अग यार मजाग करो, मैं एक ओल कोफी बाइस्किम लो ना इमार कर लेगी स्वीट लाइम सोड़ा प्लीव ओप लेकिन कभी ये गिफ्ट ना बहुत अच्छा है इन फाट अगर मेरी शाद में मुझे कोई ये तौफा देता ना तो मैं उसे खुशी-खुशी कबूल कर लेती है कबूल तो मैं कर लेता, वाकि ये गिफ्ट मुझे भी बहुत पसंद तो फिर शादी कर लो ना ऐसा तौफा मिल जाएगा कर लेता, लेकिन क्या ना मुझे मेरी टाइप क्री याज तो कोई लड़की नी मिली ओू क्या, तुम ने क्यूनी की शादी अप तक हाँ? सेम प्रॉबल्म, मुझे भी मेरी पसंद का लड़का मिली ने रहा है कैसा लड़का चाहिए तो Hi positivity, Kabeer, कमझे ऐसा लड़का चाहिए जिसकी ऀनकिग मेरी तरह हो जिसकी जिन्दगी को देखने का नजरिया मेरी तरह हो जो अमभिस हो तुम हारी तरह जो डिंदर्मेंट हो तुम हारी तरह जो मेरी बातों को समझ सके समझे समझे क्या तुम्हारे लिए ऐसा लड़का मिलना बहुत मुश्किल है बहरी, बहरी डिफिकृट लेकिन कभी मुझे एक ऐसा लड़का मिला था यहली? कब? कहा? गुश क्लासेज में लेकिन वो मेरी इशारों को समझ ही ने पाए क्लासेज में? लेकिन वहां तो तुम सिर्फ मुझ से बात किया करती थी तुम मेरी बात करिया थी वो लड़का मैं ही हूँ ना एक बात मैं भी तुम्हे बताना चाहता हूँ जितना तुम उस लड़के को पसंद करती थी ना वो भी तुम्हे उतना ही चाहता था और वो हमेशा तुम्हारे पीछे लगा रहता था तुम्हें इंप्रेस करने के लिए लेकिन तुम हमेशा इमोटी बिल्ली के दर उसके साथ जगड़ती रहती थी बेचारा वो Kabir, you are so stupid! तुम इतनी बात ने समझ पाए मेरके तुम्हेशा जगड़ती थी कि मुझे मुझे क्या ठुम्हें क्या नवचे अर् Brendan ओंव्त करती है प्यार किर्टी घर करते है इंपने और तुम मुझे मुझे प्यार करते हैं आप प्लीज दुबारा जगड़ा करे हैً सबकुछ सह स्त्याणश इजिए। जंगो, पहले क्यों नहीं बिताया? इस ओके याद वोट ओके? देखो, अब हमने पहला कदम उठाने में इतनी देर लगा दिया है दूसरा कदम उठाने में बिल्कुल भी देर नहीं लगानी चाहिए कौनसा दूसरा कदम? अब भी बताता हूं इस अब भी देर ये थे लिजए भाया तूमुछ को भाया इनाचीज तूमसे बहुत महबद करता हूं तूमुछ टूमुछ जशादी करोगी बगे तूमुछ अपना शाव यहुऊ हुआ मॉर्ण पुर्ण एड़ आरे आव हो बिटी आव गुट पर लुटर्ण कपिर एक अच्छा मेसजाए के तो सुनो यह है मॉर्ण दाट जो बहुत आप दुलें से कुछ जुछ दुरुरी बात करना चात हूं हाँ हाँ बोलो बटे इस बारे में बात करें इए अपनी शादी के बारे में अपनी शादी के बारे में हमारे तो कान तरस के थे पिटा तेरे पापा और मैं कई दिन से यही बात कर रहे थे कि तू हाँ कब करेगा माँ माँ प्लीज मुझे बोलने का मौका दें तो हाँ हाँ बोल पर देख लड़के की बिल्कुल टेंशन मत करना अब तुन्हे हां कर दिया अरे ऐसी लड़की लॉंगी कि सारी दुनिया देखेगी गिल खांदान में ना ऐसी कभी बहु आई है और ना कभी आएगी सब की आँके फटी की फटी रह जाएगी और कभी देख दो चार लड़किया तो मैंने देख रखी है तो बस उनको देख ले, मिल ले, हां कर ले मैं अभी एसमेस कर चूँ माम, आपको किसी को एसमेस करने की ज़रूरत नहीं है मैं अपने लड़की पसंद कर चुका हूँ क्या? ग्रेट ग्रेट ये बड़ी अच्छी बात है बेटे इसका बतलब हमें लड़की दूने की कोई ज़रूरत है ही नहीं एक काम करो बेटे, तुम हमें उसे मिलवा दो ताकि हम शादी की तैयारिया शुरू कर दे क्यों? ऐसे कैसे तैयारिया शुरू कर देंगा? आपके चुपी रही है, जब से बोल ही रहे हैं कौन है वो लड़की? आप, आप दोनों से जानते हैं कौन है वो? आप, सणजना, खुशी और शूती भावी के दोस्त? क्या? हाँ मोम, हम दोनों एक दूसर से जानती यह शादी नहीं हो सकती कभीर लेकिन क्यो? मुझे वो लड़की पसंद नहीं है वो इस घर की बहु बनने के लाइक नहीं है कभीर, इस दुनिया में तुम्हे और कोई लड़की नहीं मिली? अरे, मुझ भट, बत्तमीज, बेहया लड़की है वो बड़ो की इज़त तरना नहीं जानती वो घर का कोई काम नहीं जानती वो वो इस घर की बहु नहीं मालेगी, तुझे खुछ नहीं रखेगी लेकिन मॉम देगो कभीर, मैं तुम्हारे ले एक ऐसी लड़की लाँगी जो संजना से बहतर होगी शायद आपकी नजरों में लेकिन मेरी नजरों में संजना से बहतर कोई लोगी शीतर, मैं समझता हो कि अगर कभीर को बोलन की पसल है तो एक बार चल कर दो कर दो कर फिर तैकर लेकिन उसे मिलने के बाद ही हम फैसला लेंगी नहीं फैसला हो चुका है कि हम उस्ते नहीं मिलेंगे अगर कोई बहु बनकर इस घर में आएगी तो उसका स्वभाव उसकी सास से मिलना चाहिए क्योंकि उन दोनों को साथ में रहना है संजना से मैं कहीं बार मिली हूँ लेकर उसका स्वभाव मेरे से नहीं मिलता है और नहीं मिलेगा आप उसे कहीं बार नहीं मौम सिरफ दो बार मिल चुकी और शिरफ दो मुलागातों ने अपने फैसला करिया कि आपको और उसका सोभा हो नहीं जादी कोई थेल नहीं, उठकर किसी से भी शादी कर लो, ये दो परिवारों का मिलन है, सब कुछ देख ना पड़ता है, परक ना कड़ता है, संजीनों केरियर माइंड़ है, वह हमें और संजना में वह सब गुण है, जो मैं अपनी बीवी में जाहता हूँ, मैं संजना से ही शादी करोगा, तभी, कान भोल के सुन्दा, मेरे जीते जी, वह लड़की इस घर की बाहू नहीं बनेगी, अन्दाट्स वाइनल, हाँ, पापा, मैंने कहा ना, मैं कबीर से बहुत प्यार करती हूँ, और मैं उससे शादी करना चाहती हूँ, वह पार सुटे हाँ, साच कह रही है न, मगापको नहीं करती हूँ, पापा, I'm dead serious, I'm dead happy, what? तब ये कि मैं खुशी के मारे पागल हो सकता हूँ, मर सकता हूँ, बेटा, पापा, you're impossible, बेटा, nothing is impossible, अगर तो शादी के लिए हाँ कर सकती है, तो दुनिया में कुछ भी impossible नहीं है, तो आपको मन्जूर है, मन्जूर है, वड़ी में मन्जूर है, लख लख वार मन्जूर है, ओ पापा, this is so boring या, क्या हुआ, मैंने सोचा था कि आप शादी से इंका हाँ, और शादी के मामले मूट, मैं एक पैसे का रिस्क भी नहीं दूँगा, मुझे मालूम है, अगर मैं मजाक में ना कर देता, तो तू भी शादी के लिए ना कर देता, लेकिन पापा, आप उस लड़के से मिलना नहीं चाहेंगे, उसे बात चीतने करना चाहेंगे, उस लड़का होगा, तुम्हारी पसंद है बिटा, और मैं तो कुरी को पुराना जानता हूँ, अच्छा लड़का है, चरीत है, अच्छे खांदान का है, और मैं ये भी जानता हूँ कि तू दोनों का जिंदगी को देखनी का नजरिया एक साहर, अच्छी जोड़ी जमेंगे, आपको मेरी पसंद पर इतना भरोसा है, थैंक यू पापा, अच्छा, अब मुझे क्या काम करना होगा, मैं यह करना हूँ, पापा, जस्ट रिलाक्स, आप इतने एक्साइटिग क्यो हो रहे है, आज शाम को मैं कबीर को क्लब में मिलने वाले हूँ, उसके बाद, वो उसके मम्मी पापा से मिलने वाली हो, फिर दो उसे घर पर लेकर आउँगी, डान, डान, लेकिन यह सब इतना अचारक हुआ कि मेरी भी समझ में निया रहा, तू और संजना, एक साथ, और शादी, यह सब कैसे हुआ, और तुम दो दो शादी के लिए राजी कैसे हो गए, राजी करना चाता है, तो प्रॉब्लम क्या है? सी, कभीर, मिया भी भी राजी, तू क्या करेगा काजी? आमेर, आंटी, आंटी से तुझे परमिशन मिलने वाली नहीं, तुम शादी कर लो, और एक पर तुमने शादी कर ली न, तो घर वालों को तू मानना ही पड़ेगा, उनको स् अज़राज चुप रहेगा, और अपनी ये मदद अपने पास ही रखना, तो वैशे सिटुएशन इतनी उलजी हुई है, और उलजा रहा है, देख कभीर, मेरी नजर में तो एक ही बात समझ जाती है, तू ज़रा कुछ वाक सब्र करना, तो आंटी का गुस्ता शान्त हो जा है, तू शार मुझे बहुष है की बात की चिंटा है, अगर मों नम न वहनी तो, तो मैं हूँ, और थे लिगा मैं तुम दोनों का हैसान का मिनी भूरूँगा अधायो मेना ये एसान वैसान की बात नहीं हो ये वोपड़ी में डाले तो पता है मैना शाम को इस संजरा को मुझा और जो भी हम दोनों की पीश में फैसला होगा शूर शूर अल्ट बेस्ट तू तो कहते थी कि मुझे शादी नहीं करनी मुझे सफ़ता के उस शिकर पर पहुंचना है जहां लोगों को अपने कट से उंचा उठकर मुझसे बात करनी पड़े क्यों पहले तो कहते थी कभीर अगर दुनिया का आखरी लड़का भी हुआ तो उसे देखूंगी भी ने शादी तो दूर की बात है क्यों क्या हुआ तेरा दुर निश्चा है अरे जहन्म में गया मैंने तुम दोनों से माफी मांग लिया आव आफ भी कर दो ना अरे ऐसे कैसे माफ कर दो तुने हमारी दोसी के रूल्स तोड़े हैं दोका दिया है हमें कैसा दोका अच्छा हम दोनों तो दुझे अपने बार में सब कुछ बताते हैं और तुन्हें भनक तक नहीं पढ़न तुम दोनों मेरा यकीन करो, मुझे खुद कबीर के लिए अपने भावनाव का एसास नहीं था मैं एक सक्सेस्वर करियर वूम बनने के धुन में इतना खो गए थी कि शायद यह एसास मेरे दिल की कोने में दब कर रह गया था पर आज जब पहली बार मुझे एसास हुआ तो सबसे पहले मैंने तुम दोनों के सामने अपने दिल को खोल कर रखा है जो मैंने किया है अगर तुम दोनों को बुरा लगा है तो I'm sorry मुझे मा यह जो तुमने किया है उससे हमें बहुत कुछी हुई है समझी साच और नहीं तो क्या जूट पुद्धु तु सोच जो तुने किया उससे क्या होगा क्या हम तीनों बहुए बनकर एक ही घर में जाएंगी और हमेशा साथ साथ रहेंगे साच यह किसी सपने से भी ज्यादा सुगाना है ना आज का दिन कितना मुबारक है आज शाम को हमारे संगीत का फंक्शन होगा और तेरी शादी का एलान हाँ सर कुछ चाहिए हो में कुछ ने थांकिए अच्छा सुना हो एक और कॉर्टिंटिंटियो हाई कहां रहेगी थी तुम मैं पता मैं कितनी देव से इंतिजार करना तुमारा लुक अट यू तुम बिलकुल एक तजूर बेदार आशिक के तरह ना डायलोग्स भिक रहे हो अरे बाबा में खुशी कि यहां गई थी उन दोनों को न्यू सुनाने वो इतने खुश है कि मुझे आने नहीं दे रहे थे अच्छा यह सब छोड़ो इन अपने डाड से बात की क्या कहते है क्या कहते है कि इस माई डाड और इन वान गई लेकिन वो तुम से मिलना चाहते है ना मैंने पापा से कह दिया कि पहले हम कबीर के ममी पापा से मिलकर आएंगे और फिर सीधा उनके पास आएंगे उनका अशरवादे ले को कबीर हारी अब तेर हो जाएगी मेरे घर पे जाने की कोई जरूरत नहीं है मतलब मतलब कबीर क्या बात है मेरे माम और डाड ने इस शादी के लिए ना कर दिया